ओम स्री गनेशा नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो नवंबर बुद्धवार की रासी फल के बारे में की हाँ दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए बुद्धवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज धन अचल संपत्ती इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तो इस समय आप निवेस का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेस कर आर्थिक इस्तिति को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं दोस्तो साती सात अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभावना दिखाई दे रही है यदि आप नौकरी बद आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुतसाहित करेंगी आपको अपने कारशित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का समय आर्थिक द्रश्टिकोंड से आपके लिए बहुती अच्छा समय है क्योंकि इस दोरान आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तो साती साथ आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अत्वा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं कला के छेतर से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छेतर में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे पढ़नामों की प्राप्ती होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साती सात इस समय आप अपने काम में महारत हा असिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों द्वारा भी आपके कारों को सरहारा जाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोनती से आपको कोई नहीं रोक सकता दोस्तों बात कर लेते हैं अज आपके अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच अनबन हो सकती हैं इसलिए आज आप किरोध पर नियंतन एम वानी पर सैयम रखें अन्यत्था विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए क अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत निर्णे ना लें और अपने अधिनिस्त करमचारियों को भी किसी प्रकार का कष्ट ना दें अन्यता इस्थिति आपके विपरीत हो सकती हैं इसलिए दोस्तों तैयार हो जाईए और संभावनाओं को सच में तबद को समझने में आपको परेशा नहीं हो सकती हैं इसके लिए आपको अपने परिवार के किसी अनुबब व्यक्ति से सला लेने की आवशक्ता पड़ सकती हैं जिहां दोस्तों कई बातों को लेकर आप आज चिंतित हो सकते हैं जिस से सारारिक तथा मानसिक रूप से आज आज सफलता दिलाएगा या दोस्तो आपके लिए आज आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समय लें और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकालें और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं परिवारिक जीवन में आ आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तो आपके प्रेम जीवन में आज बाहर आएगी आपको जरूत हैं तो बस अपने आख कान खुले रखने की जो एविवायत हैं तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे प्रियतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन के अनकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती हैं यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे के प्रती सानभूती आज हो सकती है तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तों आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन म दोस्तो आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती उत्तम दिन रहने वाला है दोस्तो बात करते हैं जब का वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे छित्र में आज वातावरन आपके अनुकूल रहेगा और शे करिमियों का आज आपको भरपूर शेयोग प्राप्त होगा जिससे सभी कार्रे बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तो आपको अपने करियर और विजिदिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी आप अपनी सफलता के आज जंडे गार देंगे जा दोस्तो आर्थिक रूप से भी आज उन्नती के अच्छे अवसर आपके सामने आएंगे और उसके फलसरूप आज आप अच्छा धनलाब प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे जहां दोस्तो भार की कंपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना है साती सात विध्यार्तियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज कुछ नहीं योजनाएं बनाएंगे जिनमें उनको अवश्य ही सफलत प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है दोस्तो बात करते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपके स्वास्त में कुछ हद तक सुधार आएगा यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो इस दौरान आपको उस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है आपकी उस बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिसानियां कुछ हद तक कम हो सकती है दोस्तो साती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री गनेश जी को केसर या सिंदूर चड़ाएं और साथ ही साथ अपनी मनों काम नए मांगें जा दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कश्टो को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लगी हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद